पर्यावरण अध्ययन के वैकल्पिक प्रश्न। नमस्ते साथियों, सीएम राइज विद्यालय शिक्षक चयन परीक्षा की तैयारी के लिए हमने विद्यार्थियों की पर्यावरण अध्ययन पाठ्य पुस्तक से कुछ वैकल्पिक प्रश्न तैयार किए हैं और ये वैकल्पिक प्रश्न पेडागॉजिकल भी हैं और थ्योरी पर आधारित भी हैं। तो क्रमशः एक एक प्रश्न को हम देखते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। प्रश्न क्रमांक एक, विद्यार्थी निम्न में से किस क्रियाकलाप में समूह में कार्य कर आनंदित होते हैं? चार विकल्प दिए गए हैं। ए, शिल्पकला एवं चित्रकला, बी, सामूहिक लेखन, सी, विषय वस्तु पर विचार प्रकट करना और डी, उक्त में से कोई नहीं। साथियों, दिए गए प्रश्न के लिए विकल्प ए, शिल्पकला एवं चित्रकला सही है। जैसा कि हम सभी को ज्ञात है, विद्यार्थी शिल्पकला और चित्रकला जैसे क्रियाकलापों को सामूहिक रूप से करते हैं तो काफ़ी उत्साहित रहते हैं और उन्हें आनंद की प्राप्ति होती है। अतः विकल्प ए सही है। इस स्लाइड में प्रश्न क्रमांक दो, निम्न में से किस बात को करना शिक्षक के लिए अनिवार्य नहीं है? यहाँ पर विकल्प के रूप में चार तथ्य दिए गए हैं। ए, कक्षा में बच्चों को अपने विचार प्रकट करने के अवसर देना। बी, पाठ में प्रश्नों तथा क्रियाकलापों के उद्देश्य सूचना या जानकारी को जांचना। सी, बच्चों को अपनी अपनी गति से सीखने के अवसर देना। डी, स्थानीय स्थिति के अनुरूप अपने मूल्यांकन के तरीके स्वयं निर्धारित करना। तो साथियों, दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर है बी, पाठ में प्रश्नों तथा क्रियाकलापों के उद्देश्य सूचना या जानकारी को जांचना। जैसा कि प्रश्न में कहा गया है कि एक शिक्षक होने के नाते क्या करना अनिवार्य नहीं है, तो साथियों जो विकल्प ए दिया गया है यह करना अनिवार्य है, अर्थात विद्यार्थियों को अपने स्वयं के विचार प्रकट करने के अवसर देना चाहिए। विकल्प सी की बात करें तो बच्चों को अपनी अपनी गति से सीखने के अवसर देना चाहिए। और डी की हम बात करें तो जो स्थानीय परिस्थिति है उसके अनुरूप शिक्षक को अपने मूल्यांकन के तरीके स्वयं निर्धारित करना चाहिए। ये तीनों बातें हैं, किंतु यदि विकल्प बी की हम बात करें तो जो पाठ में दिए गए प्रश्न हैं या क्रियाकलाप के उद्देश्य हैं, सूचनाएँ हैं, जानकारियाँ हैं, उनको जांचना उतना अनिवार्य नहीं है। तो विकल्प बी दिए गए प्रश्न के लिए सही होगा। इस स्लाइड में देखिएगा प्रश्न क्रमांक तीन, बच्चों का मूल्यांकन निम्न में से किस परिस्थिति में करना चाहिए? यहाँ पर चार परिस्थितियाँ बताई गई हैं विकल्प के रूप में। ए, अवलोकन करते समय, बी, प्रश्न पूछते समय, सी, समूह में चर्चा करते समय, डी, उपर्युक्त सभी। साथियों, मूल्यांकन जो है सतत रूप से चलता है और हम शिक्षक सतत रूप से विद्यार्थियों का मूल्यांकन करते हैं। तो ये जो चार परिस्थितियां दी गई हैं, जब हम बच्चों का अवलोकन करते हैं या उनसे प्रश्न पूछते हैं या समूह में चर्चा करते हैं, तो यहाँ पर हम देखें दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर होगा डी, उपर्युक्त सभी। हम विद्यार्थियों का मूल्यांकन अवलोकन करते समय भी कर सकते हैं, प्रश्न पूछते समय भी करते हैं और समूह में चर्चा के दरमियान भी किया जाता है। तो विकल्प डी सही होगा। इस स्लाइड में देखिएगा प्रश्न क्रमांक चार, समाज में भिन्नता देखने को मिलती है। दिए गए प्रश्न के लिए चार विकल्प हैं। ए, शारीरिक क्षमताओं के कारण, बी, आर्थिक परिस्थितियों के कारण, सी, व्यक्तियों के परस्पर व्यवहार के कारण, डी, उपर्युक्त सभी के कारण। साथियों, जो प्रश्न दिया गया है समाज में भिन्नता देखने को मिलती है, जैसा कि हम सभी को ज्ञात है समा विद्यालय में समाज के विभिन्न तबकों वर्गों के विद्यार्थी पढ़ने को आते हैं, तो निश्चित तौर से हमारा समाज विविधता भरा हुआ है। और ये विविधता या भिन्नताएं जो हैं वो किस कारण से होती है, तो हम यहाँ देखें तो सही उत्तर होगा डी, उपर्युक्त सभी के कारण। देखिए, समाज में जो भिन्नता देखने को मिलती है शारीरिक क्षमताओं के कारण भी हो सकती है, आर्थिक परिस्थितियों के कारण भी भिन्नता देखने को मिल सकती है, या व्यक्तियों के परस्पर व्यवहार के कारण भी भिन्नता देखने को मिलती है। तो उत्तर क्या होगा? उपर्युक्त सभी के कारण। प्रश्न क्रमांक पांच देखिएगा, किस राज्य के बच्चे बांस से बने हुए पुलों की सहायता से विद्यालय तक पहुंचते हैं? दिए गए प्रश्न के लिए चार विकल्प, A Ladakh, B Rajasthan, C Kerala और डी असम। साथियों, प्रश्न क्रमांक पाँच से दस तक ये थ्योरी पर आधारित प्रश्न है, जबकि प्रश्न क्रमांक एक से चार तक पेडागॉजिकल प्रश्न थे। ठीक है, तो जो प्रश्न दिया गया है कि किस राज्य के बच्चे बांस से बने हुए पुलों की सहायता से विद्यालय तक पहुंचते हैं, तो साथियों अधिकांशतः जो बच्चे हैं वो बांस के बने पुलों की सहायता से विद्यालय तक पहुंचते हैं। उत्तर है डी असम। असम राज्य में वर्षा अधिक होने के कारण वहाँ प्रायः भूमि दलदली होती है, अतः बच्चे बांस से जो बने हुए पुल हैं उनसे विद्यालय तक पहुँचते हैं। यदि आप पाठ्यपुस्तक का अध्यापन विद्यार्थियों को कराते हैं या आपने अध्ययन किया है तो यह बात आपको पढ़ने को मिलेगी।
प्रश्न क्रमांक छः, वल्लम है और इस प्रश्न के लिए यहाँ पर चार विकल्प। ए, एक छोटी नाव, बी, एक छोटी गाड़ी, सी, एक छोटा सा उड़न खटोला और डी, ऊँट गाड़ी। साथियों, उत्तर है ए, एक छोटी नाव। केरल राज्य की हम बात करें तो वहाँ पर वल्लम अर्थात एक छोटी नाव होती है, उसकी सहायता से विद्यार्थी विद्यालय तक पहुँचते हैं और उस छोटी नाव को वल्लम कहा जाता है। प्रश्न क्रमांक सात, निम्न में से असत्य कथन है। यहाँ पर चार विकल्प के रूप में कथन दिए गए हैं। ए, बच्चे देने वाले जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं। बी, अंडे देने वाले जंतुओं के कान बाहर दिखाई नहीं देते। सी, अंडे देने वाले जंतुओं के शरीर पर बाल पाए जाते हैं। और डी, बच्चे देने वाले जंतुओं के शरीर पर बाल पाए जाते हैं। तो साथियों, दिए गए प्रश्न के लिए असत्य विकल्प है सी, अंडे देने वाले जंतुओं के शरीर पर बाल पाए जाते हैं। देखिएगा, यह जो प्रश्न है या जो विकल्प दिए गए हैं, इनमें जंतुओं की विशेषताओं के बारे में जानकारी दी गई है। यदि हम बच्चे देने वाले जानवरों की बात करें या जंतुओं की बात करें तो जो जंतु बच्चे देते हैं उनके कान बाहर दिखाई देते हैं या उनके बाहरी कान होते हैं, साथ ही उनके शरीर पर बाल पाए जाते हैं। जबकि अंडे देने वाले जंतुओं के कान बाहर दिखाई नहीं देते हैं और उनके शरीर पर बाल नहीं पाए जाते हैं। पक्षियों की बात करें तो पक्षियों के शरीर पर पंख पाए जाते हैं। तो इस तरह से जो असत्य कथन है वो है सी और यही इस प्रश्न के लिए उत्तर होगा। प्रश्न क्रमांक आठ देखिएगा, एक बड़े हाथी का प्रति दिवस का भोजन है और यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं। ए लगभग 100 किलोग्राम पत्तियाँ और झाड़ियाँ, बी लगभग 50 किलोग्राम पत्तियाँ और झाड़ियाँ, सी लगभग 200 किलोग्राम पत्तियाँ और झाड़ियाँ, डी लगभग 30 किलोग्राम पत्तियाँ और झाड़ियाँ। साथियों, दिए गए प्रश्न के लिए सही उत्तर है ए लगभग 100 किलोग्राम पत्तियाँ और झाड़ियाँ। एक बड़े हाथी की हम बात करें तो उसके प्रति दिवस का भोजन लगभग 100 किलोग्राम पत्तियाँ और झाड़ियाँ होता है। प्रश्न क्रमांक नौ भी हाथियों से संबंधित ही है। हाथियों से संबंधित असत्य तर्क है और साथियों यहाँ पर चार तर्क दिए गए हैं विकल्प के रूप में। ए, हाथियों के झुंड में केवल हथनियां और बच्चे रहते हैं। बी, हाथियों के एक झुंड में 40 से 50 हाथी और बच्चे होते हैं। सी, नर हाथी 14 या 15 साल के पश्चात झुंड छोड़ देते हैं एवं अकेले रहना पसंद करते हैं। डी, सबसे अधिक उम्र की हथिनी झुंड की नेता होती है। तो साथियों, हाथियों से संबंधित असत्य तर्क की बात करें तो उत्तर होगा बी, हाथियों के एक झुंड में 40 से 50 हाथी और बच्चे होते हैं। यह असत्य तर्क है, जबकि एक हाथी का झुंड है उसमें 10 से 12 हाथी और उनके बच्चे होते हैं, कुल मिला के हथनियां होती हैं। ठीक है, और हम अगर ए, सी और डी विकल्प की बात करें तो ये हाथियों के झुंड से संबंधित या हाथियों की विशेषताओं से संबंधित ये तर्क यहाँ पर सही है। ठीक है, और अंतिम प्रश्न देखिएगा 10, कौन सी जाति के लोग पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं? चार विकल्प, ए बैगा, बी राजपूत, सी बिश्नोई और डी भील। तो साथियों उत्तर होगा बिश्नोई। यदि हमने विद्यार्थियों की पाठ्य पुस्तक का अध्ययन किया है या हमने अध्यापन कराया है तो इस बात की जानकारी हमें अवश्य ही होगी कि बिश्नोई जाति के लोग पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं। तो इस तरह से इस वीडियो में 10 प्रश्न आपके सामने हमने प्रस्तुत किए। आशा करते हैं यह जानकारी आपको काफ़ी उपयोगी और महत्वपूर्ण लगी होगी। मिलेंगे अगले कालखंड में, तब तक के लिए Jai Hind.